जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, अक्सर घर में पैसों की तंगी होने से घर का माहौल ख़राब हो जाता है। इसे लेकर घर में अक्सर लड़ाई झगड़े होते रहते हैं। तो ऐसे में आप श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन कुछ अचूक उपाय करके अपनी इस परेशानी से छुटकारा पा सकते हैं। इन उपायों को करने से आपके घर में खोई हुई खुशियाँ वापस आ सकती हैं। तो आइए जानते हैं उन तीन उपायों के बारे में। पहला उपाय, शंख का उपाय। श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन श्री कृष्ण के बाल स्वरूप का अभिषेक एक शंख में दूध डालकर करें। अभिषेक के बाद माता लक्ष्मी की पूजा अवश्य करनी चाहिए। ऐसा करने से प्रभु कृष्ण खुश होते हैं। साथ ही माता लक्ष्मी भी खुश होकर आपकी सभी इच्छाओं को पूरा करती है, आपकी मनोकामनाओं को पूरा करती है। दूसरा उपाय, फल और अनाज। जन्माष्टमी के दिन गरीबों को फल और अनाज दान में देना बहुत शुभ माना जाता है। इससे आपका व्रत सफल होता है, आपको शुभ फलों की प्राप्ति होती है। तीसरा उपाय, तुलसी का उपाय। भगवान श्री कृष्ण को तुलसी बहुत ही प्रिय होती हैं, इसलिए श्री कृष्ण भगवान के भोग में तुलसी के पत्तों को ज़रूर शामिल करना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण के भोग में या फिर चरणामृत में तुलसी के पत्तों को अवश्य शामिल करना चाहिए। ऐसा करने से भगवान श्री कृष्ण की विशेष कृपा प्राप्त होती है। तो दोस्तों, ये थे श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर अपनाए जाने वाले तीन महा उपाय। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। धन्यवाद। जय माता दी।